कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, पिछली कक्षा में हम क्वेश्चन के माध्यम से अपनी कक्षाओं का रिवीजन कर रहे थे। आज जो हमारा टॉपिक है वो परिवार एवं मित्र का है, जो अपने आप में एक महत्वपूर्ण है। ये हमारे इन्वायरमेंट का एक थीम है जिसे हम फैमिली एंड फ्रेंड्स कहते हैं। अगर हम बात करें परिवार एवं मित्र की, तो यहाँ हर साल किसी न किसी रूप में आपको सवाल देखने को मिलता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि डायरेक्ट आपके सिलेबस से भी सवाल कर लिया जाता है कि बताइए आपके इन्वायरमेंट में कितने थीम हैं। तो ये हमारे थीम में से एक महत्वपूर्ण थीम है परिवार एवं मित्र। उसमें आपसे संयुक्त परिवार, एकल परिवार अक्सर पूछा जाता है। तो आज हम इसी को समझने का प्रयास करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग परिवार से। परिवार की हम बात करें, अगर हम इस वर्ड की बात करें तो परिवार शब्द कहाँ से लिया गया है? तो परिवार शब्द अंग्रेजी शब्द फैमिली का ही क्या है, एक हिंदी रूपांतरण है। ये क्लियर हुआ? परिवार किसका रूपांतरण है? तो आप सभी जानते होंगे, ये एकदम बेसिक है कि परिवार हमारे एक इंग्लिश वर्ड फैमिली का ही हिंदी रूपांतरण है। एल्मर अपनी पुस्तक में सोशियोलॉजी ऑफ फैमिली, मतलब ये क्या है, राइटर हैं जिन्होंने अपनी एक किताब लिखी है। कौन सी किताब लिखी है? सोशियोलॉजी ऑफ फैमिली। उसमें लिखते हैं कि फैमिली शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? लैटिन शब्द से हुई है। तो याद रखना है, अगर हम फैमिली की बात करें, फैमिली शब्द की बात करें तो इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो फैमिली शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द फेमुलस से हुई है, ये याद रखिएगा। एग्जामिनर अभी तक नहीं पूछा है, लेकिन पूछ सकता है। अगर हम सी टेट की बात करें तो यहाँ से आपके सवाल नहीं आए हैं, शब्द से, लेकिन हो सकता है कि इस साल आपसे सवाल कर ले, ठीक है, क्योंकि लेवल बढ़ चुका है। तो याद रखिएगा, फैमिली शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द फैमुलस से हुई है, जो प्रायः एक ऐसे समूह के लिए प्रयुक्त होता है, एक ऐसे ग्रुप के लिए यूज होता है जिसमें माता-पिता, बच्चे तथा घर के अन्य सदस्य शामिल होते हैं। किसके अनुसार? तो एल्मर, एल्मर ने अपनी एक किताब लिखी है सोशियोलॉजी ऑफ फैमिली, उसी के अनुसार जो फैमिली शब्द की उत्पत्ति की हम बात करें तो ये लैटिन भाषा से हुई है, जिसका अर्थ क्या होता है? जिसका अर्थ ऐसा समूह जिसमें माता-पिता, बच्चे तथा घर के अन्य सदस्य शामिल होते हैं। आगे बढ़ेंगे, परिवार सामाजिक व्यवस्था का एक महत्वपूर्ण आधार स्तंभ है। आप सभी जानते हैं कि समाज बनने से पहले क्या बनता है? हमारा परिवार बनता है। धीरे-धीरे जब इनकी संख्या बढ़ने लगती है तो यही हमारे समाज का निर्माण करते हैं। तो जो परिवार होती है वो किसी भी बच्चे का क्या होता है? प्राथमिक विद्यालय होता है, क्योंकि किसी भी बच्चे का जो विकास होता है, चाहे उसका मानसिक विकास हो, सामाजिक विकास हो, सांस्कृतिक विकास हो, आर्थिक विकास हो, कोई भी विकास हो, उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है वो हमारे परिवार की ही होती है। मित्र का यहाँ क्या महत्व है? तो यहाँ मित्र का महत्व, जब बच्चा धीरे-धीरे बड़ा होता है तो उसकी मित्रता जो होती है अलग-अलग रूपों में प्रदर्शित हो रही है। उदाहरण के लिए जब बच्चा छोटा होता है तो उसका मित्र खिलौने होते हैं और बाकी चीजें होती हैं, फैमिली भी उसकी मित्र होती है। जैसे जैसे वो बड़ा होता है वो स्कूल जाता है, स्कूल के अलग मित्र, कॉलेज के अलग मित्र, मतलब मित्रता जरूरी नहीं है कि वो एक सीमित व्यक्ति पर हो, मित्रता किसी भी इकाई से हो सकती है। तो ये हो गई हमारा परिवार हो और मित्र। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब एक और राइटर है, वो क्या कहते हैं, इनका मानना है कौन, आपके डी एन मजूमदार के अनुसार फैमिली फ्रेंड्स क्या है। तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम डी एन मजूमदार के अनुसार देखें परिवार, तो परिवार ऐसे व्यक्तियों का समूह है जो एक ही छत के नीचे रहते हैं। इनका मानना है कि परिवार वे हैं जहां हम क्या करते हैं, एक ही छत के नीचे एक साथ निवास करते हैं, रक्त से संबंधित होते हैं और क्या होता है, हमारा ब्लड रिलेशन होता है, और स्थान, स्वार्थ और पारंपरिक आदान प्रदान के आधार पर एक किस्म की चेतना अनुभव करते हैं। ये ये मानते हैं कि अगर हम परिवार की बात करें, फैमिली की बात करें, जब आप सभी वर्ड सुनते होंगे, जब आप किसी इंस्टीट्यूट में जाते हैं, जब आप किसी कॉलेज में रहते हैं या किसी कोचिंग में जाते हैं या किसी स्कूल में होते हैं, तो आप क्या कहते हैं, ये भी हमारा एक परिवार है। लेकिन यहाँ पर आपके जो डी एन मजूमदार है वो क्या मानते हैं, उनका मानना है कि परिवार कौन है, जो एक ही छत के नीचे निवास करते हैं और जिनमें क्या होता है, आपस में ब्लड रिलेशनशिप होता है। तो इनके अनुसार परिवार वही है। Family is a group of persons who live under one roof, are related by blood and experience a kind of consciousness based on location, self-interest and आपका म्यूचुअल रेसिप्रोसिटी, रेसिप्रोसिटी। चलिए आगे बढ़ेंगे।
जेन्स के अनुसार, अब इनके अनुसार फैमिली क्या है, ये सभी आपको बस एक बेसिक इंफॉर्मेशन के लिए ध्यान रखना है, क्योंकि जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इन्हीं की परिभाषाओं के आधार पर आप उत्तर निकालेंगे। तो अब हम बात करते हैं जोन्स के अनुसार, इनके अनुसार परिवार की क्या परिभाषा है। तो इनके अनुसार परिवार यौन संबंधों पर आधारित एक ऐसी सामाजिक संस्था है जिसका उद्देश्य क्या है, संतान उत्पत्ति एवं उसका पालन पोषण है। ये क्या मानते हैं, ये ये मानते हैं, आप सभी देखते होंगे आ, हमारे समाज में विवाह होता है, संतान होती है, तो उनके अनुसार परिवार क्या है, यही है। तो ये क्या हो गए, ये हमारे जोन्स के अनुसार हो गए। इसके पहले हम कौन सा वैज्ञानिक देखे थे, मजूमदार। मजूमदार जी क्या कह रहे थे, ये कह रहे थे कि जब हम एक ही छत के नीचे निवास करते हैं और हमारे में ब्लड रिलेशन होता है तब हम क्या कहलाते हैं, तब हम परिवार कहलाते हैं। इसके पहले हम और कौन से राइटर देखे थे, तो हम एल्मर की बात देखे थे, जिन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा था, ये परिभाषा ना बताते, परिभाषा कैसे बताते हैं, ये सबसे पहले वर्ड बताते हैं कि हमारा जो सबसे पहले परिवार शब्द की उत्पत्ति की हम बात करें तो ये हमारे लैटिन भाषा से हुई है। साथ ही परिवार का मतलब इन्होंने क्या बताया है, जहां पर क्या होते हैं आपके माता पिता, बच्चे और घर के अन्य सदस्य शामिल होते हैं। तो ये इनके अनुसार क्या हो गया, ये परिवार की परिभाषा हो गई, हमने तीनों वैज्ञानिकों के अनुसार देखा। अब एक और आपके राइटर हैं क्लेशर, इनके अनुसार क्या है, तो ये मानते हैं कि परिवार को हम संबंधों की वह व्यवस्था समझते हैं जो माता पिता और उसकी संतानों के मध्य पाई जाती है। We understand family as the system of relationships that exists between parents and their children. All over यहाँ पर हमने जितने भी राइटर्स को देखा वो सभी क्या कर रहे हैं, घूम फिर कर ये मान रहे हैं कि फैमिली जिसमें क्या होता है, ब्लड रिलेशन होता है, साथ ही एक ही छत के नीचे होते हैं और आपस में क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। इसके बाहर जो चीजें होती हैं वो समाज का एक रूप होता है। अब बात करेंगे हम परिवार की सामान्य विशेषताएं या लक्षण, जो आपकी फैमिली होती है उसका हम जनरल क्या देखेंगे, एक इंफॉर्मेशन देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले है कि मैकाइवर एवं पेज ने, इन्होंने क्या किया है, सीटेट में ये इंपॉर्टेंट होता है, मैकाइवर एवं पेज ने परिवार के निम्न सामान्य लक्षणों अथवा विशेषताओं का वर्णन किया है जो इस प्रकार है। अब ये लोग क्या किए हैं, परिवार का जो कह सकते हैं हम लोग विशेषता बता रहे हैं ये लोग, वो निम्न आधारों पर बता रहे हैं। सबसे पहले किस आधार पर बता रहे हैं, सबसे पहले ये यौन संबंध के आधार पर बनाएंगे, सेक्सुअल रिलेशंस जो होते हैं उसके अनुसार परिवार क्या होता है। तो ध्यान दीजिएगा, यौन संबंध परिवार का एक महत्वपूर्ण लक्षण है।
अगर आप फैमिली में आ रहे हैं तो यौन संबंध होना आवश्यक है। आप देखते होंगे कि जब युवक युवतियों की शादी होती है तो क्या होता है, उनमें यौन संबंध होता है जिसके कारण संतान की उत्पत्ति होती है। तो इससे क्या होता है, परिवार का निर्माण होता है। आप परिवार के जब आप प्रकार पढ़ेंगे, एकल परिवार, संयुक्त परिवार या छोटा परिवार, बड़ा परिवार, तो क्या होता है, जैसे जैसे संतानों की उत्पत्ति होती है तभी ना हमारे परिवार की संख्या बढ़ती है। तो ये इसी चीज की बात कर रहे हैं। अगर हम बात करें यौन संबंध की, तो इसके अनुसार क्या है कि यौन संबंध परिवार का एक महत्वपूर्ण लक्षण है। ये संबंध केवल परिवार के विवाहित सदस्यों के बीच ही क्या हो सकता है, स्थापित हो सकता है। क्लियर हुआ? अब आगे बढ़ेंगे। दूसरा अगर हम बताएं परिवार का विशेषता, तो वैवाहिक स्वरूपों के आधार पर। वैवाहिक स्वरूपों के आधार पर यौन संबंधों की स्थापना विवाह के द्वारा ही होती है। अब ये क्या करते हैं, विवाह के आधार पर बताते हैं कि अगर हम परिवार की विशेषताओं की बात करें तो यौन संबंधों की स्थापना विवाह के द्वारा ही होती है। एक विवाह, बहुपति विवाह, बहुपत्नी विवाह आदि विभिन्न स्वरूप विभिन्न समाजों में पाए जाते हैं और यही क्या करते हैं, हमारे परिवार का निर्माण करते हैं। चलिए, तीसरा है नामकरण एवं वंश परंपरा की प्रणाली के आधार पर। प्रत्येक परिवार की एक व्यवस्थित नामावली होती है, जैसे माता पिता, पिता पुत्री आदि। वंश क्रम दो प्रकार का होता है। अब इस आधार पर भी हमारा परिवार होता है। अगर हम बात करें तो पहला होता है आपका पितृवंशी, मतलब पिता के नाम पर चलने वाला परिवार। आप सभी जानते हैं कि हमारा जो परिवार है वो पिता के नाम पर ही चलता है, माता के नाम पर हमारा समाज जो है वो उसे स्वीकार नहीं करता है। दूसरा है आपका मातृवंशी, माता के नाम पर चलने वाला परिवार। कई ऐसे परिवार होते हैं जिसकी मुखिया माँ होती है, माँ तो वैसे हर घर की मुखिया होती है, लेकिन उस पे पापा का, पिता का नाम चलता है। और कुछ घर ऐसे होते हैं जहां पर क्या होता है, माता के नाम पर चलने वाला परिवार होता है। चौथा है आर्थिक व्यवस्था के आधार पर। प्रत्येक परिवार में अपने सदस्यों की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए एक आर्थिक व्यवस्था होती है और संतानों का पालन पोषण इसी के द्वारा होता है। इस आधार पर भी हमारा क्या होता है, परिवार होता है। ये एक जनरल इंफॉर्मेशन है जो क्या करेगा, आपको आपके सारे प्रश्नों के उत्तर तक पहुंचाएगा। आप इन्हें जब समझेंगे तो आप बेसिक रूप से क्या करेंगे, आंसर फटाफट देने का प्रयास करेंगे, आप आंसर भी इजिली दे लेंगे। सामान्य निवास के आधार पर परिवार, एक परिवार के सभी सदस्य एक ही स्थान पर निवास करते हैं। इस प्रकार की सामान्य निवास परिवार का एक सामान्य लक्षण है, विशेषताएं को भी प्रदर्शित करता है। अब बात करते हैं हम परिवार का वर्गीकरण। अभी हमने क्या समझा, एक बार फिर हम रिवीजन करेंगे फटाफट।
देखिए, सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले हम परिवार एवं मित्र समझ रहे थे, जो हमारे पर्यावरण का क्या है, एक थीम है, ठीक। फिर हमने क्या देखा कि अगर हम परिवार शब्द की उत्पत्ति की बात करें तो सबसे पहले परिवार जो है वो फैमिली शब्द का ही रूपांतरण है। और एक आपके राइटर है कौन, आपके एल्मर, इन्होंने अपनी एक किताब लिखी है, कौन सी किताब, सोशियोलॉजी ऑफ फैमिली, और उसमें वो लिखते हैं कि फैमिली शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है, आपके लैटिन शब्द के फेमुलस से हुई है, जिसका अर्थ हम क्या समझते हैं, जिसका अर्थ हम ये समझते हैं कि एक ऐसा समूह जिसमें माता-पिता, बच्चे व घर के अन्य सदस्य शामिल होते हैं। चलिए दूसरा हम क्या समझ रहे थे, दूसरा डी एन मजूमदार के अनुसार हम क्या देख रहे थे कि परिवार ऐसे व्यक्ति का समूह है जहां पर हम क्या करते हैं, एक ही छत के नीचे निवास करते हैं और जिसमें क्या होता है, ब्लड रिलेशनशिप होता है, जिसमें हम रक-, रक्तों का क्या पाया जाता है, संबंध पाया जाता है। तीसरे थे आपके जॉन्स। जॉन्स क्या बोल रहे थे कि परिवार यौन संबंधों पर आधारित एक सामाजिक संस्था है जिसका उद्देश्य क्या है, संतान उत्पत्ति करना और उनका पालन पोषण करना। ये परिवार को यहाँ मानते हैं। क्लेयर के अनुसार हमने क्या देखा, परिवार को हम संबंधों की वह व्यवस्था समझते हैं जो माता-पिता और उसकी संतानों के मध्य पाया जाता है। अगर फिर हमने क्या देखा था, क्या निष्कर्ष निकाला कि आपके जितने भी राइटर हैं या मनोविज्ञान हैं वो यही मानते हैं कि जो हमारा फैमिली है वो हमारे रक्त के संबंध से होता है, साथ ही विवाह से होता है। विवाह के उपरांत जो संतान की उत्पत्ति होती है वही परिवार का सबसे बेसिक क्या होता है, आपका आधार हो सकता है, कह सकते हैं आपका बेस हो सकता है। मतलब फैमिली, जैसे आप पौधों में देख रहे थे जो मूल पौधे का जो होता है वो क्या होता है, आपका जड़ होता है, जो आधार होता है वो जड़ होता है। वैसे ही परिवार में जो मूल होता है वो आपका क्या होता है, संतान होता है, आपका विवाह होता है। यहीं से आपके परिवार की क्या होती है, इकाई धीरे धीरे आगे बढ़ती है। परिवार की सामान्य विशेषताएं या लक्षण हम देख रहे थे कि परिवार में क्या-क्या विशेषताएं पाई जाती है। तो हमने देखा कि सबसे पहले परिवार में यौन संबंध देखा जाता है। यौन संबंध कैसे देखा जाता है कि जब एक युवक युवतियों की शादी होती है, जब उनका विवाह होता है तो वे संतान उत्पत्ति करते हैं, तो ये पहला लक्षण होता है। परिवार में निश्चित रूप से यौन संबंध पाया जाएगा। इनका मानना है मैकाइवर और पेज के अनुसार अगर परिवार में, परिवार मतलब जिनका विवाह हो चुका है, जो क्या कर रहे हैं अभी आ, हमारे परिवार की स्थापना कर रहे हैं, अगर उनके बीच यौन संबंध नहीं है तो वो परिवार की श्रेणी में नहीं आएंगे। तो ये क्या है, एक अपनी एक विशेषता है। दूसरा क्या है आपका वैवाहिक स्वरूप, ठीक है। निश्चित रूप से यौन संबंध हमारे समाज में कब अनिवार्य होता है, जब आपका क्या हो, विवाह हो चुका हो।
तो ये हमने देखा दूसरा पॉइंट, वैवाहिक स्वरूप। तीसरा क्या देखा हमने कि परिवार में क्या होता है, परिवार में नामकरण और वंश परंपरा की भी प्रणाली पाई जाती है। नामकरण या तो पिता के नाम पर होता है या तो माता के नाम पर होता है। बेसिकली हम देखते हैं कि हमारे समाज में जो पितृवंशी चलता है, पिता के नाम पर हमारा वंश आगे बढ़ता है। तो ये सारी चीजें क्लियर हुई। अगली विशेषता क्या थी? अगली विशेषता थी आर्थिक व्यवस्था। निश्चित रूप से परिवार में आर्थिक व्यवस्था भी देखने को मिलता है। कैसे कि प्रत्येक परिवार में अपने सदस्यों की भौतिक आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए आर्थिक व्यवस्था होती है। संतानों का पालन पोषण इसी के द्वारा होता है। बस अब आपने क्या देखा, परिवार में हमने देखा कि विवाह होता है और क्या होता है, यौन संबंध होता है, नामकरण होता है, वंश बढ़ता है। लेकिन बच्चों का पालन पोषण करने के लिए निश्चित रूप से अर्थ की तो आवश्यकता होगी, इसलिए उसके लिए क्या होता है, अर्थव्यवस्था होती है, आर्थिक व्यवस्था होती है। तो ये भी क्या है, हमारे परिवार की एक विशेषता है। अगला है आपका सामान्य निवास। हम सभी क्या करते हैं, हमारा निवास होता है। जब क्या करते हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी, जब दादा, दादा के बच्चे, फिर जो हमारे पिता कहलाते हैं, फिर हम, हम सभी सब साथ में रहते हैं तो हम संयुक्त परिवार कहलाते हैं। जब केवल माता पिता और उनके बच्चे होते हैं तो एकल परिवार कहलाते हैं। उस आधार पर भी क्या होता है, सामान्य निवास होता है। तो ये क्या थी हमारी परिवार की विशेषताएं और परिवार का नामकरण कैसे हुआ, उस शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, ये भी हमने समझा। अब हम समझेंगे परिवार का वर्गीकरण। मुख्य रूप से परिवार का जो वर्गीकरण है वो दो रूपों में किया जाता है। कौन कौन सा? पहला है आपका एकल परिवार और दूसरा है आपका संयुक्त परिवार। आपका जो एकल परिवार होता है, अभी मैंने रिपीट किया कि एकल परिवार जो होता है उसमें केवल माता पिता और बच्चे होते हैं, जबकि संयुक्त परिवार में कई पीढ़ी, एक या एक से अधिक या दो, मतलब आपके दो पीढ़ियां रह सकती है, तीन पीढ़ियां, एक से अधिक जो पीढ़ी होंगी वो किसमें आएंगी, आपके संयुक्त परिवार के अंतर्गत आएंगी। अब देखिए क्वेश्चन है यहाँ पर, अब यहाँ से हम समझने का प्रयास करेंगे। उससे पहले फिर मैं आप लोगों को एक चीज क्लियर करूंगी। एकल परिवार और संयुक्त परिवार। एकल परिवार जिसमें एक ही पीढ़ी के बच्चे सदस्य होते हैं, जैसे माता पिता और उनके बच्चे, और संयुक्त परिवार जिसमें एक से अधिक पीढ़ी के लोग रहते हैं, उसे हम संयुक्त परिवार कहते हैं। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हम देखेंगे, परिवार एक इकाई होता है जिसमें माँ, पिता और उनके दो बच्चे होते हैं। यह कथन सही नहीं है, क्योंकि इस कथन में यह स्पष्ट करना चाहिए कि बच्चे जैविक हैं। सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। सत्य है क्योंकि यह किसी आदर्श परिवार का आकार है। सत्य है क्योंकि सभी भारतीय परिवार इसी प्रकार के होते हैं। तो इसका आंसर आप लोगों को बताना है, क्या ये कथन सही है?
यहाँ पर हम देखेंगे, आपको ऑप्शन नहीं दिया है। चलिए, आपको क्या लगता है इसका आंसर क्या होगा, आपको कमेंट बॉक्स में भी बताना है। सबसे पहले यहाँ पर लिखा है कि सही नहीं है क्योंकि इस कथन में यह स्पष्ट करना चाहिए कि बच्चे जैविक है कि नहीं, तो ये कोई सेंसलेस जैसी बातें हैं। बच्चे जैविक ही होती हैं, बच्चे जिंदा ही होते हैं, जीव ही होते हैं वो, तो ये कोई बात तो नहीं हुआ, तो ये तो पहले गलत हो गया। सत सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होता है तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। ये बिल्कुल सही बात है कि हाँ, हमारा जो परिवार है वो जरूरी नहीं है कि परिवार में केवल क्या हो, आपके माता पिता और बच्चे ही हो। तो ये आंसर बिल्कुल सही है कि ऐसा नहीं है कि केवल एक ही प्रकार से हम परिवार का परिभाषा दें। दूसरा है सत्य है क्योंकि ये किसी आदर्श परिवार का आकार है, ये ठीक है, लेकिन ऐसे नहीं कह सकते आप संख्या के आधार पर किसी परिवार को आदर्श नहीं कह सकते। आप उनके नैतिकता के आधार पर कह सकते हैं, आप उनके संस्कार के आधार पर उनको आदर्श कह सकते हैं, लेकिन संख्या के आधार पर आप किसी परिवार को कैसे आदर्श कह सकते हैं। सत्य है क्योंकि सभी भारतीय परिवार इसी प्रकार के होते हैं, बिल्कुल गलत बात है। हमारा जो भारतीय परिवार है हमेशा से पीढ़ी दर पीढ़ी साथ में रहते आया है। संयुक्त परिवार हमारे भारतीय परिवार की हमेशा से विशेषता रही है। वो बात अलग है कि अब आज के भाग दौड़ के कारण हम सभी एकल परिवार की श्रेणी में आने लग गए हैं, लेकिन अगर हम परंपरा की बात करें तो हमेशा भारतीय परंपरा की विशेषता रही है संयुक्त परिवार, जहां पर माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची, कई लोग रहते हैं साथ में। तो ये क्या हो गया आपका आंसर, क्या होगा आंसर आपका सेकंड होगा। ये आंसर आपका क्या होगा, सही होगा। अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कक्षा तीन के छात्रों को रमा ने सिखाया कि पिता, माँ और उनके बच्चे एकल परिवार का गठन करते हैं और यदि दादा दादी एवं अन्य रिश्तेदार साथ रहते हैं। ठीक, ये हो गए। मैंने आपको बताया था कि जहां पर क्या है, आपके माता पिता और बच्चे हो, वहां पर कौन सा परिवार होगा, वहां पर एकल परिवार होगा। ठीक, यदि दादा दादी एवं अन्य रिश्तेदार साथ रहते हैं तो यह एक विस्तारित परिवार है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? अब यहाँ पर दादा दादी अन्य लोग आ गए तो ये क्या हो गया आपका, संयुक्त परिवार हो गया, या कह सकते हैं हम लोग कौन सा परिवार हो गया, विस्तृत परिवार हो गया। तो हमें, हम क्या सोचते हैं, याद रखिएगा, आप जब भी एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो आप हमेशा एक पॉजिटिव वे पर सोचिएगा, चाइल्ड सेंटर्ड होकर सोचिएगा, आप एक बच्चे के आधार पर सोचिएगा।
परिवार की अवधारणा को इसी तरह सिखाया जाना चाहिए। क्या ये सही है कि हम बच्चों को बोले कि हाँ परिवार का मतलब वही है कि जहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, जहाँ केवल माता पिता रह रहे हैं, बच्चे रह रहे हैं? ये भी यहाँ तक सही हो सकता है क्योंकि यहाँ पर आ, क्या लिखा है, परिवार की अवधारणा को इसी तरह सिखाया जाना चाहिए। अभी हमें ये चीज क्या हो रही क्लियर यहाँ पर नहीं बताया जा रहा है। जब हम मान के चल रहे हैं कि हमें ये नहीं समझ में आ रहा है, तब की कंडीशन में आपको क्या करना है, तब आपको यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाना है और आगे बढ़ना है। परिवार की परिभाषा गलत है, हम कैसे बता सकते हैं कि परिवार की परिभाषा गलत है या सही है? हमने तो परिवार को कई रूपों में पढ़ा है, संयुक्त परिवार, एकल परिवार, ठीक, तो ये नहीं कह सकते, निगेटिव तो आपको करना ही नहीं है। रमा अपने छात्रों के प्रति असंवेदनशील है, ये निगेटिव बातें, ऐसा कुछ भी नहीं है। शिक्षण अधिगम दृष्टिकोण समावेशी नहीं है, ये भी निगेटिव है। अब देखिए यहाँ पर जब हम पढ़ रहे थे तो थोड़े क्या हुआ, हमें डाउट हुआ। जब डाउट हो तो तुरंत उस चीज को आप क्या करें, थोड़ा सा होल्ड करके आगे बढ़े। जब हम आगे बढ़े तो ये तीनों सेंटेंस क्या मिले, गलत मिले। तो अब क्या बोला है, परिवार की अवधारणा को इसी तरह सिखाया जाना चाहिए। अब हम इसको क्या करते हैं, पॉजिटिव वे पे लेते हैं। अब हम बच्चों को बता सकते हैं कि बच्चों निश्चित रूप से परिवार का मतलब होता है माता पिता, बच्चे, हमारे दादा दादी और अन्य रिश्तेदार, जो हम क्या करते हैं एक ही छत के नीचे साथ रहते हैं, एक दूसरे का सम्मान करते हैं। तो ये क्या हो रहा है, एक पॉजिटिविटी दर्शा रहा है। तो आंसर क्या होगा आपका, आंसर होगा एक। चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा वर्तमान पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के छह मुख्य थीमों में से एक नहीं है? अब इसका आंसर जो है वो आप स्वयं देंगे, क्योंकि पहले फर्स्ट क्लास में ही मैंने क्या किया था, आपको बहुत अच्छे से बताया था थीम के बारे में। टोटल हमारे छह थीम हैं, जिसमें मैं अभी आपको पिछली बार ही बताया कि परिवार और मित्र क्या है, हमारा एक थीम है। इसके अलावा आपको क्या बताना है, नहीं है बताना है। तो काम और खेल थीम है क्या, भोजन, आवास, चीजें हम कैसे बनाते हैं, इसमें से एक थीम नहीं है, इसका आंसर आपको बताना है, बहुत इजी है। अगला क्वेश्चन है, रीता अपने नौकरी वाले माता पिता, छोटे भाई, दादा दादी, चाचा एवं उनके परिवार के साथ रहती है। इस प्रकार की परिवार व्यवस्था को हम क्या कहेंगे? सबसे पहली चीज कि आपके ना परिवार से ऐसे ही सवाल आएंगे, या तो आपसे डायरेक्ट थीम पूछेगा या तो आपसे इसी तरह के सवाल आएंगे। आप प्रीवियस ईयर उठाकर देखेंगे तो सवाल ऐसे ही बन रहे हैं, ये सभी आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न हैं। <coughs> पृथुवंश परिवार जिसमें रीता के पिता मुखिया हैं।
रीता अपने नौकरी वाले माता पिता, छोटे भाई बहन, दादा दादी, चाचा एवं उनके परिवार के साथ रहती, इस प्रकार की परिवार व्यवस्था को क्या कहेंगे? पितृवंश परिवार जिसमें रीता के पिता मुखिया हैं, माता मातृवंश परिवार जिसमें रीता की माँ माँ मुखिया है, संयुक्त परिवार जिसमें परिवार के सभी सदस्य एक साथ रहते हैं, एकल परिवार जिसमें उसके माता पिता दोनों काम करते हैं। अब देखिए यहाँ पर पिता का शासन है या पिता का नाम चल रहा है, ऐसी तो कोई बात नहीं है, या माता का चल रहा है, यहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं है। एकल परिवार हो ही नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर माता पिता छोटे भाई बहन तो हैं, लेकिन साथ में दादा दादी चाचा भी हैं, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। संयुक्त परिवार जिसमें आपके परिवार के सभी सदस्य साथ में रहते हैं, तो आंसर क्या होगा आपका, तीसरा होगा। यहाँ पर अगर बोला होता कि यहाँ पर इतने सारे सदस्य हैं जिसमें मुखिया कौन है, जिसमें मुखिया पिता है, तब वहां पर क्या होता आपका, पितृवंश होता। या अगर बोलता माता मुखिया है तो वहां पर मातृवंश होता। लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई बात नहीं है, यहाँ पर सीधा सदस्यों का नाम दिया तो क्या हो जाएगा आपका, संयुक्त परिवार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण का उदाहरण है? सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण, ये भी आपका एग्जाम में पूछा गया इसलिए मैंने शामिल किया है। जल, स्मारक, समुदाय, जंगल। क्या पूछा है आपसे? सामाजिक और सांस्कृतिक। जल तो आपका क्या है, एक पर्यावरण का हिस्सा है, ठीक। स्मारक, भवन, ये भी क्या है सब, ये निश्चित रूप से हमारे आसपास पाई जाने वाली जो निर्जीव चीजें हैं उनमें शामिल होते हैं। जंगल भी जो है क्या आपका एक ईवीएस या हम कह सकते हैं पर्यावरण का ही एक हिस्सा है। और हम बात करें समुदाय की, तो समुदाय क्या बनाता है, समुदाय हमारे समाज का निर्माण करता है। किसका निर्माण करता है? आपके समाज का निर्माण करता है। तो समुदाय हो गए, लोग हो गए, ये सभी क्या करते हैं, समाज का निर्माण करते हैं और इनकी अपनी अपनी संस्कृति होती है। तो आंसर क्या होगा आपका, आंसर यहाँ पर हो जाएगा समुदाय। ठीक है, समुदाय क्या है आपके सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण का उदाहरण है। ईवीएस पाठ्यचर्या में परिवार एवं मित्र क्या है, ये आपको आंसर बताना है। क्या ये पाठ्यक्रम है, क्या उप थीम है, क्या विषय वस्तु है, क्या ये थीम है? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, थीम हो जाएगा, क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि परिवार एवं मित्र क्या है, थीम है। भारतीय परिवार का स्वरूप है, अभी हमने क्या पढ़ा था, अभी हमने देखा कि हमारे समाज में, हमारे भारतीय समाज में अक्सर देखा जाता है कि जो हमारा परिवार होता है, जो वंश होता है, वो पितृवंशी होता है। मतलब हमारे जो पिता होते हैं, पिता का ही क्या होता है, शासन होता है कह सकते हैं, या उनका नाम होता है। मतलब हमारा जो वंश होता है वो पिता के नाम पर चलता है। शासन तो माता ही करती है घर पर, लेकिन अगर हम बात करें नाम की तो पिता का ही नाम होता है।
आंसर क्या हो जाएगा आपका? सेकंड हो जाएगा। अगला है आपका, किस प्रकार के परिवार में विवाहित युगल स्त्री के परिवार के साथ निवास करते हैं? क्या बोला, किस परि, प्रकार के परिवार में विवाहित युगल स्त्री के परिवार के साथ निवास करते हैं? मतलब जो युगल हैं, जो आपके युवक युवती हैं, वो स्त्री के परिवार के साथ निवास करते हैं। तो कौन सा होगा? क्या पृथु स्थान होगा, क्या मातृ स्थान होगा, क्या वैवाहिक होगा, क्या एकल होगा? तो यहाँ पर बोल रहा है स्त्री के परिवार के साथ निवास कर रहे हैं। तो ये आंसर आपको बताना है क्या होगा। ये ना सवाल आपको घुमा दिया है, लेकिन एकदम सिंपल आंसर होगा। जहां पर हम स्त्री के परिवार के साथ निवास कर रहे हैं, निश्चित रूप से वो क्या होगा? मातृ स्थान होगा, माता का स्थान होगा। ठीक है, जहां पर क्या होगा, आपके किसी स्त्री का नाम चलेगा, वंश चलेगा। तो ये क्लियर हुआ। आगे बढ़ेंगे। एकल परिवार तो आपका हो नहीं सकता, वैवाहिक की यहाँ कुछ बात ही नहीं चल रही है। वैवाहिक में हम किसी पुरुष के यहाँ घर में भी जा सकते हैं या स्त्री के भी, तो यहाँ पर कोई सेंस नहीं है। पृथ्वी स्थान, चूंकि यहाँ पर क्या बोला गया है कि स्त्री के परिवार के साथ निवास करे, तो ये भी आपका नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। तो आंसर क्या होगा आपका? सेकंड होगा। निम्नलिखित में से किस परिवार को अभिविन्यास परिवार कहा जाता है? अभिविन्यास परिवार का मतलब क्या होता है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है। अगर हम अभिविन्यास परिवार की हम बात करें तो अभिविन्यास परिवार एक ऐसा परिवार होता है जिसमें क्या हो, ऐसा परिवार जिसमें किसी बच्चे का पालन पोषण हो, समाजीकरण हो और उसका विकास हो। तो ऐसा कहाँ होता है? तो ऐसा आपके पृथु स्थान में होता है। हमारे समाज में, हमारे भारतीय समाज में किसका होता है, किस वंश को महत्व मिलता है? तो पृथ्वी वंश को मिलता है या पृथु स्थान को मिलता है। तो क्लियर हुआ आपका। अगर पूछे अभिविन्यास परिवार का क्या होता है, तो अभिविन्यास परिवार ऐसा परिवार जिसमें किसी बच्चे का पालन पोषण, देख रेख और उसका समाजीकरण होता है। और समाजीकरण कहाँ होता है? समाजीकरण के महत्व किसमें मिलते हैं आपके? पृथु स्थान को मिलता है, जहां पर पिता का स्थान होता है। क्लियर हुआ। अब आगे बढ़ेंगे। चलिए आज के लिए हमारा इतना ही था। हमने क्या देखा, हमारा जो टॉपिक था वो था परिवार और मित्र। परिवार एवं मित्र में हमने देखा कि परिवार एवं मित्र क्या है, आपके ईवीएस का ही एक थीम है। इसमें क्या होता है, किसी भी बच्चे का प्रारंभिक विकास होता है। साथ ही परिवार कितने प्रकार के होते हैं, तो परिवार मुख्य रूप से हमारे समाज में दो प्रकार के होते हैं, एक तो एकल परिवार, दूसरा आपका संयुक्त परिवार। फिर हमने कुछ आपके जो मनोविज्ञान है, मनोवैज्ञानिक है, उनके अनुसार हमने परिवार की विशेषताओं को समझा। हमने ऑल ओवर देखा, निष्कर्ष निकाला कि परिवार जो होता है उसमें ब्लड रिलेशन पाया जाता है, जो एक छत के नीचे निवास करते हैं, जो आपस में जुड़े होते हैं। और हमने देखा कि हमारे जो भारतीय समाज है उसमें क्या देखा जाता है, पृथु स्थान को महत्व दिया जाता है, जो पृथु वंश है उस आधार पर हमारा नामकरण होता है। फिर हमने देखा कि अभिविन्यास परिवार जो एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, तो अभिविन्यास परिवार क्या होता है, जहां पर पृथु जो वंश होगा वहां पर उसको महत्व मिले, साथ ही उसका पालन पोषण समाजीकरण भी वही हो। तो आज जो हमारा था परिवार एवं मित्र एक छोटा सा टॉपिक था। कल हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको। अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।